Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So आज की इस वीडियो में हम Research Methodology के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने जा रहे हैं फॉर योर Allahabad University. तो जैसे कि आप सभी को पता है Allahabad University के PhD Entrance Examination जल्द ही होने के चांसेस है। अभी तक आपके एग्जामिनेशंस की डेट नहीं आई है, लेकिन जल्द ही आपके एग्जामिनेशन की डेट आ जाएगी। तो इसके लिए आपकी प्रिपरेशन अच्छी होनी चाहिए। तो आपकी प्रिपरेशंस के लिए हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं। सो, जैसे कि PhD Entrance Examination में आपके इस यूनिवर्सिटी में पेपर वन आपका Research Methodology होता है। तो Research Methodology जो कि आपका पेपर वन होता है उसमें हम आपको complete course प्रोवाइड करते हैं विद हंड्रेड परसेंट पासिंग गारंटी और आपको हंड्रेड परसेंट हम गाइड करते हैं कि किस तरीके से आपको हर स्टेप में परफॉर्म करना है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाने के चांसेस है, कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि हमारे प्रोफेसर्स जो है उनके अंडर ये एग्जामिनेशन हेल्ड होते हैं। तो याद रखना है, सारा हमको पता है कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सारा हम काफ़ी सारे हमारे बैचेस हो चुके हैं इस यूनिवर्सिटी के, तो काफ़ी सारे बैचेस में स्टूडेंट्स ने हमारे ही कोर्स के थ्रू अपना PhD Entrance Examination क्लियर कर पाया था University of Allahabad का। तो आपको जल्द से जल्द कोर्स में एनरोल होना है ताकि आपकी जल्द से जल्द प्रिपरेशन स्टार्ट हो। तो कोर्स के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो या फिर दिए गए हमारा जो ऐप है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखे है, आप डायरेक्टली वहां से भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हैं। So that's it and let's begin with today's lecture.
तो जैसे कि हम देखेंगे यहाँ पर पेपर वन जो कि आपका Research Methodology होता है, जो कि मैंने आपके साथ बताया 25 MCQs आपको Research Methodology से पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन दो मार्क का होगा तो आपका पूरा पेपर 50 मार्क्स का बेस्ड होगा, ठीक है। जिसमें हम आपको Video Lectures प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आपको theory MCQs as well as previous year questions भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं पेपर वन के लिए। देन नोट्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं, काफी सिंपल नोट्स है, और उसकी उसी के साथ साथ मॉक टेस्ट जो कि आपके प्रिपरेशंस में काफी आपको बूस्ट करने में हेल्प करेगा। देन 1500 प्लस MCQs PDF जिसमें अगेन आपके साथ हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन शेयर कर रखा है। तो ये सारा कंटेंट 100% आपको पासिंग गारंटी के साथ ये सारा कंटेंट आपको प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आपको 25 MCQs में 15 टू 20 MCQs हमारे ही कोर्स से पूछे जाएंगे, ये हम आपको 100% गारंटी देते हैं। जिसके लिए अगेन स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो या फिर आप हमारे इस ऐप के थ्रू डायरेक्टली विजिट कर कर अपने पेपर वन के कोर्स को एक्सेस कर सकते हो।
तो MCQ स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, फॉर योर पेपर टू हम आपको पेपर टू का भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आपको नोट्स प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि पेपर टू में आपको Subjective Type of Questions भी हम प्रोवाइड करते हैं। सो नोट्स के साथ साथ आपको MCQs भी देखने मिलेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो काफी सारे सब्जेक्ट्स की यहाँ पर हम आपको
स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं फॉर पेपर टू, जिसके लिए अगेन आपको स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है या फिर आप हमारे ग्लोबल ऑनलाइन ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। So that's it and let's begin with the MCQs.
पहला प्रश्न, एक सेट स्कोर का माध्य 50 है और मानक विचलन 10 है। यदि प्रत्येक छात्र के स्कोर को दुगना कर दिया जाए तो नया माध्य क्या होगा? The mean of a set scores if is 50 and standard deviation is 10. If the score of each student is double, the new median will be. So इस प्रश्न में जैसे कि आप देख रहे हो हमें आ, कुछ छात्रा है, कुछ छात्रा के कुछ स्कोर्स है। सो, उनका जो स्कोर है उनका हमें मीन दिया गया है, यानी उसका हमें माध्यक दिया गया है जो कि 50 है, जो कि 50 है। अब और हमें कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है जो कि है स्टैंडर्ड डिविएशन। स्टैंडर्ड डिविएशन जिसे हम कहते हैं मानक विचलन, ये दिया गया है 10। सो स्टैंडर्ड डिविएशन क्या होता है कि आपका डेटा कैसे स्प्रेड आउट है। ओके, स्टैंडर्ड डिविएशन क्या बताता है, डेटा किस तरीके से स्प्रेड आउट है, और मीन बताता है आपके डेटा की average value. Okay, average value बताता है आपके मीन के। ज्यादातर स्टूडेंट्स को मान लीजिए 50 marks, ज्यादातर स्टूडेंट्स का जो स्कोर होगा, ज्यादातर छात्राओं का जो स्कोर होगा वो 50 होगा, इसलिए इस जो डेटा है, सेट स्कोर्स है, उनका हमें मीन क्या जा रहा है 50। अब हमें इस केस में पूछा गया है कि जो छात्राओं के स्कोर्स है उसे अगर हम दुगना कर दे तो उस केस में हमारा जो नया मीन, सॉरी नया जो हमारा मीडियन होगा वो क्या होगा, नया माध्यक क्या होगा, क्योंकि हमें यहाँ पर मीन दिया गया है, माध्य दिया गया है और मानक विचलन दिया गया है, मतलब स्टैंडर्ड डिविएशन दिया गया है, और हमें मीडियन पूछ रहा है। मीडियन क्या होता है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए इस प्रश्न को सॉल्व करने से पहले। मीडियन मतलब आपका जो भी डेटा होता है उस डेटा की सेंटर वैल्यू और मिडल वैल्यू को हम कहते हैं मीडियन। अब जैसे कि यहाँ पर आपको मीन दिया गया है यानी माध्य दिया गया है और स्टैंडर्ड डिविएशन दिया गया है। तो याद रखिएगा ये दोनों भी वैल्यू आपको सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर ने दिया है, इससे आपका इस क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है, बस आपको थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने आपको मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन की वैल्यू दी है। अब क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। इन्होंने कहा कि स्टूडेंट्स के जो स्कोर है यानी छात्रों के जो स्कोर है उसको दुगना कर दिया जाए, मतलब मान लीजिए हम सपोज करते हैं कि स्कोर जो हो गए स्टूडेंट्स के, जो आपके छात्राओं के, जो प्रत्येक छात्राओं के जो स्कोर होंगे कुछ इस तरीके से होंगे, 2, 4, 6, 8 एंड 10, ये मान लीजिए छात्राओं के स्कोर्स है। अब हमें प्रश्न में ही बोला जा रहा है कि छात्राओं के जो स्कोर्स है उसको हमें दुगना करना है, उसको हमें डबल करना है। डबल किस तरीके से करेंगे हम, डबल कर देंगे, ओके, दुगना कर देंगे, जितनी वैल्यू है उसको उसमें टू, उसको दुगना कर देंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो ये क्या हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा आपका एट, ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन एंड ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी। ओके, आपने क्या करा, हर एक नंबर को आपने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब आपने दुगना कर दिया। अब दुगना करने के बाद आपका जो ये नया मीडियन होगा, मीडियन क्या हो रहा है, देखिए मीडियन के क्या होता है कि आपके डेटा की जो मिडिल वैल्यू है, जो सेंटर वैल्यू है, उसे हम कहते हैं मीडियन। अब अगर मैं लेफ्ट साइड से देखूं, लेफ्ट साइड से देखूं, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर पर मैं, मुझे मिल रहा है सिक्स, और अगर मैं राइट साइड से देखूं तो फर्स्ट सेकंड और अगेन थर्ड नंबर पर मुझे मिल रहा है इस डेटे में सिक्स। मतलब इस डेटे के जो मीडियन वैल्यू है वो है मेरी सिक्स। ओके, मीडियन वैल्यू हमें पता चल गई जो कि है सिक्स। अब जैसे कि हमने दुगना कर दिया हमारे ऑब्जर्वेशंस को, हमारे छात्राओं के स्कोर्स को हमने दुगना कर दिया। दुगना करने पर सिक्स का क्या हो जा रहा है, सिक्स हमारा जो डेटा है, सॉरी हमारा जो स्टूडेंट्स का जो स्कोर्स है, छात्राओं का जो स्कोर्स है वो क्या हो गया, डबल हो गया। किस तरीके से बढ़ गया, दुगना हो गया, जो था उसका दुगना हो गया। यानी मीन हमारा यहाँ पर सिक्स था तो सिक्स का हमने दुगना सिक्स का हमने डबल कर दिया तो मीडियन भी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर, इस केस में जब हमने डबल कर दिया हमारे ऑब्जर्वेशन को तो इस केस में भी आपका मीडियन क्या हो जाएगा ट्वेल्व, क्योंकि अगर आप लेफ्ट साइड से देखो तो थर्ड नंबर पर आपका ट्वेल्व नंबर आ रहा है और अगर आप राइट साइड से देखोगे तो थर्ड नंबर पर अगेन आपका ट्वेल्व आ रहा है। यानी अगर हमने हमारे जो हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि छात्राओं के स्कोर्स को हमने दुगना कर दिया गया, मतलब छात्राओं के जो स्कोर्स है उसको हमने डबल कर दिया, तो उस केस में हमारा मीन भी किस तरीके से बढ़ेगा, वो भी दुगना ही होगा। तो आपका इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, इंक्रीज्ड बाय डबल, दुगने से बड़ा। अब ये तो अनचेंज तो होगा नहीं क्योंकि जैसा था वैसा होगा नहीं, क्योंकि हमें डबल करने बोला गया है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर आपका ऑप्शन ए यानी विकल्प ए गलत उत्तर हो जाएगा। उसी तरीके से डिक्रीज बाय हाफ, अगेन ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता क्योंकि हम डबल कर रहे हैं तो हाफ कैसा होगा, आपको खुद सोचना होगा। ओके, तो यहाँ पर आपका विकल्प सी भी इस प्रश्न का गलत उत्तर हो जाएगा। उसी तरीके से option D become equal to the mean, यानी माध्य के बराबर बने, तो ऐसा नहीं हो सकता है। मीडियन और मीन ये हो सकता है, लेकिन आप सोच सकते हो, लेकिन अगर हम डबल कर रहे हैं तो ये मीन के बराबर भी नहीं होगा। तो यहाँ पर आपका विकल्प डी भी इस प्रश्न का गलत उत्तर हो जाएगा और इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी इंक्रीज बाय डबल, दुगने से बड़ा। अगला प्रश्न, पी वैल्यू का मतलब है, P value stands for. So इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि पी वैल्यू का क्या मतलब होता है, पी वैल्यू का क्या फुल फॉर्म होता है। सो याद रखिए पी वैल्यू का मतलब होता है प्रोबेबिलिटी वैल्यू, यानी प्रायिकता मान। अब प्रोबेबिलिटी वैल्यू ये होती क्या है, पी वैल्यू होती क्या है, आपको पहले तो ये पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में इस प्रश्न से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ऐसे क्वेश्चन पूछने के आपके एग्जाम में चांस है। ओके, पहले जैसे आपको Subjective Type क्वेश्चंस पूछे जाते थे उसमें भी आपको पी वैल्यू पर बहुत क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो पी वैल्यू जिसे हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी वैल्यू, पी वैल्यू का मतलब होता है प्रोबेबिलिटी वैल्यू मतलब आप जो भी आपके रिसर्च में एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते हो उसमें आपके जो रिजल्ट आते हैं वो बाय चांस आ जाते हैं, उसे हम कहते हैं पी वैल्यू। अब किस तरीके से, जैसे मान लीजिए हम फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेते हैं कि हम देख रहे हैं कि वाटर ज़्यादा देने से कि प्लांट की ग्रोथ भी ज़्यादा हो रही है। तो आपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर लिया, मान लीजिए आपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर लिया और आपने ये देखा कि वाटर ज़्यादा देने से प्लांट की ग्रोथ भी ज़्यादा हो रही है, आपको ये रिजल्ट मिले। लेकिन आप ये देखना चाह रहे हो कि वाटर ज़्यादा देने से प्लांट की ग्रोथ भी ज़्यादा हो रही है फिर नहीं हो रही है, लेकिन आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं ये बाय चांस आ रहे हैं, यानी ये बताता है कि आपका जो प्लांट की ग्रोथ हुई है ये आपके वाटर की वजह से तो नहीं हुई है, हो सकता है किसी और वेरिएबल की वजह से हो, तो उसे हम कहते हैं आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं एक्सपेरिमेंट्स में वो बाय चांस आ रहे हैं, मतलब आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है उसकी वजह से आपका डिपेंडेंट वेरिएबल पर इफेक्ट नहीं हुआ है, किसी और वेरिएबल के वजह से आपको कुछ रिजल्ट दिख रहा है। ओके, हो सकता है कि सनलाइट की वजह से प्लांट की ग्रोथ हुई होगी, ओके, ऐसा हो सकता है। सो इस केस में हम बोलेंगे आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं ये बाय चांस आ रहे हैं। अब पी वैल्यू हम यूज क्यों करते हैं? पी वैल्यू का मतलब तो हमने जान लिया है। पी वैल्यू ये बताती है हमारा जो एक्सपेरिमेंट्स है उसमें जो हमारे रिजल्ट आते हैं ये बाय चांस आते हैं। अब हम देखेंगे पी वैल्यू का यूज क्यों होता है, क्यों हम यूज करते हैं। सो याद कर, याद रखिएगा पी वैल्यू हम इसलिए यूज करते हैं क्योंकि हम टेस्ट करते हैं हमारी नल हाइपोथेसिस को। ओके, नल हाइपोथेसिस को हम टेस्ट करने के लिए पी वैल्यू का यूज करते हैं। अब किस तरीके से, अब जैसे मान लीजिए आपको ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना है, पी वैल्यू अगर लेस होती है, ओके, पी वैल्यू आपकी पी वैल्यू कम होती है, लेस होती है, तो उस केस में आप क्या करते हो, आपके जो नल हाइपोथेसिस है नल हाइपोथेसिस को आप रिजेक्ट कर लेते हो। ओके, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। पी वैल्यू आपकी जब भी कम होती है, जितनी कम आपकी पी वैल्यू होगी उतना आप आपकी क्या करोगे, नल हाइपोथेसिस को आप रिजेक्ट करते जाओगे। अब किस तरीके से हमने ये डिसाइड कर लिया कि, कि पी वैल्यू कम होगी तो हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लेंगे, तो यहाँ पर रिलेशन है कुछ, तो याद रखिएगा पी वैल्यू आपकी किससे कम होनी चाहिए, पी वैल्यू आपकी अल्फा से कम होनी चाहिए। अल्फा क्या होता है, जिसे हम कहते हैं सिग्निफिकेंस लेवल। अल्फा बताता है कि आपने आपके एक्सपेरिमेंट में कितने परसेंट एरर को अलाउ करा है।
तो बेसिकली रिसर्चर्स जो होते हैं अल्फा की वैल्यू पहले से सेट कर लेते हैं जो कि वन परसेंट होती है या फिर फाइव परसेंट। अगर आपने मान लीजिए आपके रिसर्च में फाइव परसेंट आपने एरर अलाउ करा है, आप देखोगे कि हमने, आप ऐसा बताओगे कि फाइव परसेंट हो सकता है कि एरर आ सकते हैं हमारे रिसर्च में। सो उस केस में आप क्या बोलोगे कि आपके जो रिजल्ट है वो 95 परसेंट सही आना चाहिए। ओके, क्योंकि आपने क्या करा, पहले से ही अल्फा वैल्यू आप डिसाइड कर लेते हो। अगर आपका जो एरर आप चाह रहे हो, आपके एक्सपेरिमेंट में कितने परसेंट एरर आए, उससे आपका एरर कम आ जा रहा है, यानी आपकी जो पी वैल्यू, आपका जो रिजल्ट आ रहा है उससे कम आ जा रहा है, तो उस केस में आप क्या करते हो, आपकी नल हाइपोथेसिस को आप रिजेक्ट कर लोगे। ओके, अब नेक्स्ट केस, अगर पी वैल्यू आपकी, पी वैल्यू क्या हो रही है आपकी, अल्फा से ज्यादा आ रही है। ओके, यानी आपने जितना एरर आपके एक्सपेरिमेंट्स में अलाउ करा था उससे ज्यादा आपको एरर देखने मिल रहा है, उससे ज्यादा आपको एरर देखने मिल रहा है, यानी आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वजह से आपके रिजल्ट नहीं आ रहे, बल्कि कोई और वेरिएबल की वजह से आ रहे हैं, तो ये एरर ही हो गया, आपको पता नहीं चल रहा कि किसकी वजह से आ रहे हैं। ओके, तो इस केस में आप क्या करते हो, आपकी जो नल हाइपोथेसिस है उसको आप एक्सेप्ट कर लेते हो। सो ये कुछ स्टेटमेंट है, आपको याद रखना है। पहला मैंने आपको बताया कि पी वैल्यू जिसका फुल फॉर्म होता है probability value. Then next probability value का मतलब क्या होता है, प्रोबेबिलिटी वैल्यू मतलब आपके जो आपने एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए उसमें जो आपके रिजल्ट आ रहे हैं ये बाय चांस आ रहे हैं। ओके, बाय चांस आ रहे हैं, यानी आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वजह से रिजल्ट नहीं आ रहे, हो सकता है किसी और वेरिएबल की वजह से आपके रिजल्ट आ रहे हो, तो ये होता है आपका प्रोबेबिलिटी वैल्यू। अब पी वैल्यू यानी प्रोबेबिलिटी वैल्यू को किस लिए यूज करा जाता है, क्योंकि याद रखिए पी वैल्यू को हम इसलिए यूज करते हैं ताकि हम हमारी नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करें और ये बताएं कि हम उसे एक्सेप्ट करने वाले या फिर हम रिजेक्ट करने वाले। तो याद रखिएगा जितनी कम आपकी पी वैल्यू होगी उतना आप आपकी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लोगे। और आपकी नल सॉरी पी वैल्यू आपकी अल्फा से कम है। अल्फा क्या होता है, सिग्निफिकेंस लेवल, यानी यहाँ पर रिसर्चर बता देते हैं कि हम हमारे एक्सपेरिमेंट्स में इतने परसेंट को इतने परसेंट एरर अलाउ करेंगे कि इतने परसेंट एरर आ सकते हैं एक्सपेरिमेंट में। सो ये होता है आपका अल्फा, जिसे हम कहते हैं सिग्निफिकेंस लेवल। अगर आपकी पी वैल्यू अल्फा से कम होगी तो उस केस में आप आपकी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लोगे। और अगर आपकी पी वैल्यू अल्फा से ज्यादा होगी, यानी आपके जो एरर्स है आपने जितने अलाउ करे थे उससे ज्यादा आपको एरर मिल रहा है, तो उस केस में आप क्या करोगे, आपकी नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लोगे। तो ये होता है आपका पी वैल्यू, जिसे हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी वैल्यू। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए। अगला प्रश्न,
एक शोध अध्ययन में चुने गए चर में से एक छात्र के माता-पिता का व्यवसाय जैसे
व्यापार, खेती, सेवा यदि ये था, ये किस स्तर का माप है? In a research study, one of the variables selected was students' parents' occupation such as business, farming, service, etc. What level of measurement is this? So इस प्रश्न में पूछा जा रहा है, एक स्टूडेंट है, एक छात्र है, उनके माता पिता का कुछ ऑक्यूपेशन है और जैसे उनको ऑक्यूपेशन बिजनेस, फार्मिंग, सर्विस ये ऑक्यूपेशन था। अब ये जो सारे ऑक्यूपेशन है, इस ऑक्यूपेशन को मेजर करने के लिए आप किस स्केल ऑफ किस स्केल ऑफ मेजरमेंट का यूज करोगे? जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर आ, हमारे आ, जो स्केल ऑफ मेजरमेंट्स होते हैं इनमें फोर टाइप्स होते हैं, जिनको हम कहते हैं nominal, ordinal, interval and ratio, यानी नाममात्र, क्रमवाचक, अंतराल एंड अनुपात। सो ये स्केल ऑफ मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम में। इस टॉपिक से कंपलसरी आपको वन और टू क्वेश्चन देखना ही मिलेगा। सो आपको बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है। ये स्केल ऑफ मेजरमेंट को कुछ आपको इस शॉर्ट फॉर्म से याद रखना है। नॉयर, एन फॉर होता है nominal, O for ordinal, I for interval and R for ratio. अब हम इसे शॉर्ट में देख लेंगे कि ये चारों स्केल ऑफ मेजरमेंट होती क्या है, क्योंकि मैंने आपको नोट्स में बहुत अच्छी तरीके से समझाया इसको और जो मेरे वीडियो लेक्चर्स है उसमें मैंने बहुत डीप में आपको समझाया है। तो मैं बताऊंगी आपको, जो भी आ, मेरे बैच के स्टूडेंट्स है मैं उनसे कहूंगी कि आप उन वीडियो लेक्चर को और उस नोट्स के पार्ट को अच्छी तरीके से एक बार रीड कर लीजिए, तो आप कभी नहीं भूलोगे कि ये फोर स्केल ऑफ मेजरमेंट्स होते क्या है। अब जैसे हम देखते हैं नॉमिनल। नॉमिनल क्या होता है, जिसमें हमारे पास जो भी डेटा होता है हम उसे कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर डिवाइड कर देते हैं। ऑर्डिनल, ऑर्डिनल में क्या होता है, सेम नॉमिनल की ही कैरेक्टरिस्टिक्स होती है और ऑर्डिनल में आपके पास जो भी डेटा होता है आप उसको एक रैंक देते हो, आप ऑर्डर देते हो। इंटरवल में आप ऑर्डिनल के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स मेजर फॉलो करते हो, लेकिन इंटरवल में आपका जो नंबर्स होते हैं आप उनको एक इक्वल अरेंजमेंट में और इक्वल इंटरवल्स में अरेंज करते हो और इंटरवल में आपका जो जीरो होता है ये आर्बिट्री होता है आपका। उसी तरीके से रेशो, रेशो में इंटरवल के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन रेशो में आपके जीरो का कुछ ना कुछ मीनिंग होता है। सो ये होते हैं आपके four level of measurement, four scale of measurement, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमें इस क्वेश्चन में, इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि एक छात्र है, उनके माता में माता पिता का कुछ ऑक्यूपेशन है, कुछ इस तरीके से है कि वो बिजनेस करते हैं, फार्मिंग या फिर सर्विस कर रहे थे, यानी व्यापार कर रहे थे, खेती कर रहे थे। सो ये जो उनके बिजनेस ऑक्यूपेशन है, इनको मेजर करने के लिए आप कौन से स्केल ऑफ मेजरमेंट का यूज करोगे? सो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं, बस उनको ऑक्यूपेशन है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर डिवाइड करा गया है उनके ऑक्यूपेशन को। ओके, एक छात्र होंगे, उनके माता पिता फार्मिंग होंगे, तो आप क्या करोगे, उन छात्रों का ग्रुप बना लोगे। एक छात्र है जिनके माता पिता का बिजनेस है, व्यापार है, आप उनको एक ग्रुप में बना लोगे। तो आप इस तरीके से ग्रुपिंग करते हो, यानी सेम कैरेक्टरिस्टिक्स के लोगों को आप कैटेगराइज कर रहे हो। तो आप ऐसा किस स्केल ऑफ मेजरमेंट में करते हो और किस स्तर के माप में करते हो? नॉमिनल में, जिसे हम कहते हैं नाम मात्र। क्योंकि याद रखिए नॉमिनल और ऑर्डिनल ही हो सकता है इस प्रश्न का उत्तर। ऑर्डिनल में आप ऑर्डर देते हो, एक इक्वल ऑर्डर देते हो सबको। हम किसी को ऑर्डर में नहीं दे रहे, हम किसी को रैंक नहीं दे रहे। आप यहाँ पर रैंक दे, नहीं दे सकते हो कि आपका जो जिन छात्र के माता पिता बिजनेस करते, व्यापार करते, वो ज्यादा अच्छे होंगे, आप ऐसा नहीं बता सकते हो। सो ऑब्वियसली हम यहाँ पर ऑर्डिनल क्रमवाचक ये स्केल, ये माप का उपयोग नहीं करेंगे। और रह गई बात आपके इंटरवल और रेशो की, यानी अंतराल और अनुपात की। सो याद रखिए इंटरवल और रेशो हम जब हमारे पास ऐसा डेटा हो जिसमें नंबर्स हो तो उस केस में हम इंटरवल और रेशो का ज्यादातर यूज करते हैं। सो यहाँ पर आपका विकल्प सी और डी ये दो भी दोनों आपके गलत उत्तर हो जाएंगे और इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए नॉमिनल यानी नाम मात्र। अगला प्रश्न, Accepting null hypothesis when it is false is, निराकरणीय परिकल्पना को स्वीकारना जब ये गलत हो। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपने क्या करा, आपके नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया, कब, जब ये फॉल्स थी। तो ये कौन सा एरर कहलाएगा, मतलब आपने जो आपकी जो निराकरणीय परिकल्पना है उसको स्वीकार लिया, कब, जब ये गलत थी। तो ये कौन सा त्रुटि कहलाएगी, मतलब ये कौन सा एरर होगा, हमें ये फाइंड आउट करना है। सो याद रखिएगा this is very important table, आपको ये टेबल को याद रखना है। सो याद रखिएगा आप आपके रिसर्च में आप हमेशा नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो। सो नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने में आपसे कुछ मिस्टेक्स हो जाती है, उसी को हम कहते हैं एरर्स और जिसे हम त्रुटि कहते हैं। तो आप नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करते हो या फिर रिजेक्ट कर लेते हो। तो जैसे कि एरर्स में आप क्या करते हो, कुछ मिस्टेक्स कर लेते हो। सो उन मिस्टेक्स को, उन एरर्स को हम इस टेबल के थ्रू पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर नल हाइपोथेसिस, आपकी जो नल हाइपोथेसिस है वो रियलिटी में, रियल में ट्रू है। आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू है लेकिन आपने इसको क्या कर लिया, रिजेक्ट कर लिया। तो ये कौन सा एरर कहलाएगी आपका, टाइप वन एरर, मतलब आपकी टाइप वन त्रुटि। आपने क्या करा, नल हाइपोथेसिस ट्रू थी फिर भी आपने इसको रिजेक्ट कर लिया। सो ये आपका हो जाएगा टाइप वन एरर। और टाइप टू एरर क्या होता है, आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है, मतलब आपकी जो निराकरण परिकल्पना होती है ये गलत होती है, फॉल्स होती है, फिर भी आपने इसको क्या करते हो, आप एक्सेप्ट कर लेते हो। आपने क्या किया, नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया, कब, जब ये गलत थी, मतलब जब ये फॉल्स थी। तो ये कौन सा एरर हो जाएगा आपका, टाइप टू एरर हो जाएगा। उसी तरीके से इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि आपने आपकी नल हाइपोथेसिस है उसको एक्सेप्ट कर लिया, कब, जब आपकी जो नल हाइपोथेसिस थी वो फॉल्स थी, मतलब आपकी जो निराकरण परिकल्पना है वो आ, उसको आपने स्वीकार कर लिया। कब स्वीकार कर लिया, जब वो गलत थी। तो आप याद रखिएगा जब भी आपकी नल हाइपोथेसिस को आप एक्सेप्ट करते हो, कब, जब आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है, तब ये हो जाएगा आपका टाइप टू एरर। सो इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा टाइप टू एरर, जिसे हम कहते हैं टाइप टू त्रुटि। सो, अगर आप आपकी जो नल हाइपोथेसिस उसको एक्सेप्ट कर रहे हो कब, जब वो फॉल्स है, तो ये आपका टाइप टू एरर होता है। मतलब कि जो निराकरणीय परिकल्पना है आप उसको स्वीकार ले रहे हो कब, तब ये गलत हो, तो ये हो जाएगा आपका type two error. So type one error हमने जैसा देख लिया, टाइप वन एरर कब अकर होता है, जब आपकी जो नल हाइपोथेसिस है ये ट्रू होती है लेकिन आप उसको रिजेक्ट कर देते हो, तो ये हो जाता है आपका टाइप वन एरर। सो यहाँ पर इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी गलत आंसर हो जाएगा, ऑप्शन विकल्प भी आपका सही उत्तर नहीं होगा इस क्वेश्चन का। उसी तरीके से ऑप्शन सी आपको गिवन है सैम्पलिंग एरर। सैम्पलिंग एरर क्या होता है, difference between population parameter minus sample statistic. मतलब आपके पॉपुलेशन की आपकी जो आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन होगी आप उसको पुट करोगे और माइनस करोगे, एंड then आपको सैंपल से जो इंफॉर्मेशन मिल रही है आप वो करोगे, उनको माइनस करके आपको जो भी वैल्यू मिलेगी वो आपका हो जाएगा सैम्पलिंग एरर, जिसे हम कहते हैं त्रिदर्श त्रुटि। तो ये त्रिदर्श त्रुटि भी इस क्वेश्चन का सही उत्तर नहीं होगा, सही आंसर नहीं होगा। Then option D is standard error, जिसे हम कहते हैं मानक त्रुटि। तो स्टैंडर्ड एरर क्या होता है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन आपको सैंपल से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है, सैंपल से इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद आप उसको ग्राफ में कन्वर्ट करते हो और आप देखते हो कि ये कितना स्प्रेड आउट है, तो इसी को आप कहते हो कि ये स्टैंडर्ड एरर बताता है कितना ज्यादा कम स्प्रेड, कितना कम स्प्रेड है, कितना ज्यादा स्प्रेड है, इसी को हम कहते हैं स्टैंडर्ड एरर। सो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमें इस बारे में भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, सो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन डी है ये भी गलत हो जाएगा। सो अगर आपकी नल हाइपोथेसिस को आप एक्सेप्ट कर रहे हो कब, जब ये फॉल्स है, तो ये हो जाएगा आपका टाइप टू एरर, मतलब टाइप टू त्रुटि। सो इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा option A. Next, to determine the frequency with which something occurs is called. उस शोध को क्या कहते हैं जिसके साथ कुछ घटित होता है। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसी कौन सी रिसर्च है जो फ्रिक्वेंटली होती है, मतलब जिसमें हम फ्रीक्वेंसी को डिटरमाइन करते हैं, जो चीज अकर हो रही है उसकी फ्रीक्वेंसी, मतलब एक चीज है वो कितने बार अकर हो रही है, उस वो कौन सी रिसर्च में हम डिटरमाइन करते हैं, हमें ये पता लगाना है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए डेंगू हो गया है, तो आप मानोगे कि आप जैसे कहोगे कि इस पर्टिकुलर सिटी में सिक्स टाइम्स डेंगू हो गया है, सो छह बार डेंगू इस पर्टिकुलर सिटी में ये डिसीज छह बार अकर हुई है। सो यहाँ पर ये क्या बता रही है हमें, फ्रीक्वेंसी के वो चीज कितने बार अकर हो रही है, कोई समथिंग मतलब कोई चीज है, कोई भी चीज हो सकती है, वो कितनी बार अकर हो रही है, उसकी फ्रीक्वेंसी को बताती है कि वो चीज उतनी कितनी बार अकर हो रही है, उस वो घटना कितने बार हो रही है, वो कौन से रिसर्च बताती है हमें, डायग्नोस्टिक रिसर्च मतलब नैदानिक शोध। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उसी तरीके से जो रिमेनिंग ऑप्शन है उसे भी हम देख लेते हैं, जैसे अप्लाइड रिसर्च जिसे हम कहते हैं प्रायोगिक शोध। अप्लाइड रिसर्च क्या होती है, जिसमें हम किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को और प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हमें कोई प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करना है, क्वेश्चन में हमें किसी प्रॉब्लम से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन डी है ये रॉन्ग हो जाएगा। Then option C quantitative research जिसे हम कहते हैं मात्रात्मक शोध। तो क्वांटिटेटिव रिसर्च जो नंबर से डील करते हैं, जिसमें हमारे पास ऑलरेडी इंफॉर्मेशन होती है, हम उस पर हाइपोथेसिस ले डाउन कर कर उस थियोरी को प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। सो यहाँ पर हम किसी थियोरी को प्रूफ नहीं कर रहे हैं, हमारे पास जो भी डेटा है वो नंबर्स के फॉर्म में नहीं है, हमें ऐसा फिनोमेना बता रहा है जो कि अकर हो रहा है, जिसकी फ्रीक्वेंसी हमें पता करना है, फ्रीक्वेंसी को हम डिटरमाइन कर सके। सो वो हम सिर्फ और सिर्फ डायग्नोस्टिक रिसर्च में करते हैं, ना कि क्वांटिटेटिव रिसर्च। उसी तरीके से ऑप्शन डी फंडामेंटल रिसर्च जिसे हम मौलिक रिसर्च कहते हैं, मौलिक शोध। सो फंडामेंटल रिसर्च में हम new theories, new concept, new ideas को डेवलप करते हैं। सो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन डी है ये भी रॉन्ग हो जाएगा। सो, किसी फ्रीक्वेंसी को डिटरमाइन करने के लिए कोई फेनोमेना अकर हो रहा है, कोई समथिंग चीज, कोई भी चीज अकर हो रही है और उसकी फ्रीक्वेंसी को डिटरमाइन करने के लिए हम सिर्फ और सिर्फ डायग्नोस्टिक रिसर्च मतलब नैदानिक शोध का यूज करेंगे। सो, इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। एंड
आज के लिए बस इतना ही and thank you for watching this video.